हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि चैनल के द्वारा आपको रोजाना होमगार्ड्स, आंगनवाड़ी और एजुकेशनल न्यूज़ों की अपडेट डेली मिलती रहती है। भले ही आप भारत के किसी भी राज्य से बिलोंग करते हो, आपको अपने राज्य से जुड़ी प्रत्येक खबर की अपडेट सबसे पहले आपको इस चैनल के द्वारा दी जाती है और जो भी खबर आपको दे दी जाती है वो एक आधिकारिक न्यूज़ होती है, सबूत के साथ आपको सटीक जानकारी दी जाती है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बहुत ही बड़ी खबर यह है कि इकतालीस हज़ार होमगार्ड जवानों की ड्यूटी जो खत्म कर दी गई है उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा, उन पर अखिलेश यादव क्या बोले हैं, ये पूरा उनका बयान है, वो आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना को टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को जान लेते हैं और बिना स्किप किए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और जो भी होमगार्ड जवान उत्तर प्रदेश लखनऊ से बिलोंग करता है वो उनके वीडियो को देख रहे हैं तो उनसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को बिना स्किप किए देखिए और साथ ही इस वीडियो को अपने होमगार्ड जवानों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा। तो बढ़ते दोस्तों न्यूज़ की और न्यूज़ आप देख सकते हो उत्तर प्रदेश लखनऊ से है कि दिवाली से पहले पच्चीस हज़ार होमगार्ड्स की ज़िंदगी में किया अंधेरा, अखिलेश यादव का बयान। ये न्यूज़ आपको मैं बता दूं 16 अक्टूबर 2019 की फ्रेंड्स से खबर है। लेकिन दोस्तों आपको पता है कि हमारा जो भी चैनल है वो आपको जो होमगार्ड्स की खबर होती है वो आपको देना हमारा बहुत ही बड़ा कर्तव्य है। आप देख सकते हो इस होमगार्ड्स के बारे में जो अखिलेश यादव का प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से इन्होंने जो कहा है वो पूरी अपडेट आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं बताऊंगा, तो ध्यान से सुनिएगा फ्रेंड्स। आप देख सकते हो कि सपा, बसपा व कांग्रेस ने दिवाली से पहले पच्चीस हज़ार होमगार्ड्स की ज़िंदगी में अंधेरा करने के लिए प्रदेश सरकार की आलोचना की है। कहा है कि सरकार अपनी गलत आर्थिक नीतियों की सज़ा लाखों लोगों को क्यों दे रही है। सपा अध्यक्ष व पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने बयान में कहा है कि प्रदेश में भाजपा सरकार अपने कारनामों से विनाशकारी बनती जा रही है और दीपावली का पर्व हर्षोल्लास का पर्व माना जाता है, लेकिन भाजपा सरकार ने पच्चीस हज़ार होमगार्ड्स के परिवारों में अंधेरा कर दिया गया है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि अखिलेश यादव ने तो पच्चीस हज़ार होमगार्ड जवानों के बारे में कहा है, लेकिन यूपी सरकार ने सोलह हज़ार प्लस पच्चीस हज़ार जवान यानी कि टोटल मिलाकर इकतालीस हज़ार जवानों की जो ड्यूटी ख़त्म की है। और ये ड्यूटी मेन पॉइंट ये है कि बजट नहीं आने के कारण और इनके जो वेतन में वृद्धि करने के बाद जो छः सौ बहत्तर रुपये जो उनके प्रतिदिन का दैनिक भत्ता है वो बढ़ने के पश्चात वेतन की कमी को देखते हुए, बजट की कमी को देखते हुए इन इकतालीस हज़ार पाँच सौ सोलह लगभग उन्नीस सौ जो भी होमगार्ड जवान है इकतालीस हज़ार उनकी ड्यूटी खत्म कर दी गई है। मेन पॉइंट तो ये है। लेकिन दोस्तों मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने बयान में कहा है कि प्रदेश में भाजपा सरकार अपने कारनामों से विनाशकारी बनती जानी है और दीपावली का पर्व हर्षोल्लास का पर्व माना जाता है, लेकिन भाजपा सरकार ने पच्चीस हज़ार होमगार्ड्स के परिवारों में अंधेरा कर दिया गया है।
सबका साथ, सबका विश्वास मंत्र दोहराने वाली भाजपा को यह गवारा गवारा नहीं हुआ कि किसी गरीब का वेतन बढ़ जाए, होमगार्ड्स को बेरोजगार बनाना ही भाजपा को ठीक लगा है। उन्होंने कहा है कि होमगार्ड्स को पुलिस के सिपाही के बराबर वेतन दिए जाने के न्यायालय के निर्देश के बाद होमगार्ड्स का एक दिन का वेतन पाँच सौ रुपये से बढ़ाकर छः सौ बहत्तर रुपये हो जाता है और भाजपा को गरीबों का वेतन बढ़ाना अच्छा नहीं लगा है। और क्यों बेरोजगारी बढ़ रही है सरकार, मायावती का भी दोस्तों यहाँ बयान है, आप देख सकते हो कि मायावती ने ट्वीट कर पच्चीस हज़ार होमगार्ड की सेवाएं समाप्त किए जाने की आलोचना की है और कहा कि यूपी सरकार अपनी गलत आर्थिक नीतियों की की सा पच्चीस हज़ार होमगार्ड्स को बर्खास्त करके उनके परिवार के लाखों लोगों को क्यों दे रही हैं और सरकार रोजगार देने के बजाय बेरोजगारी की ओर क्यों बढ़ा रही है, सरकार जनहित के पर समुचित ध्यान क्यों नहीं दे रही है और बेहतर कार्य क्यों नहीं कर रही है। ये दोस्तों बयान आप देख सकते हो मायावती ने कहा है। और न कार्य दिवस घटाए न सेवाएं समाप्त करे मोना। कांग्रेस विधानमंडल दल के नेता आराधना मिश्रा मोना ने मुख्यमंत्री को पत्र लिख, पत्र लिखकर पच्चीस हजार होमगार्ड जवानों को सेवा से मुक्त करने के लिए दुखद बताया और कहा कि प्रदेश की कानून व्यवस्था को कायम रखने में होमगार्ड के जवानों का अहम योगदान रहा है और ये पुलिस के जवानों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर विपरीत परिस्थितियों में भी अपनी सेवाएं देते हैं और कहा है कि सरकार का इरादा था कि खाली पड़े पदों को भरा जाएगा और बेरोजगारों को रोजगार दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थी पूरी अपडेट कि मायावती, अखिलेश यादव और जो भी वो मंत्री हैं उन्होंने क्या कहा है इन्हें पच्चीस हज़ार होमगार्ड ड्यूटी खत्म करने के बाद जो सरकार है भाजपा सरकार उनके खिलाफ ये इन्होंने कदम उठाया है, उनकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिली गई होगी। आगे जो भी अपडेट आएगी तो आपको इस वीडियो के माध्यम से चैनल के द्वारा आपको प्रोवाइड करवाई दी जाएंगी। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को जल्द से जल्द लाइक कर दीजिएगा और लाइक करने के बाद इस वीडियो को अपने होमगार्ड जवानों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thanks for you watching my video.